हेलो, इस लेक्चर में हम बात करेंगे MCQ from Unit of Life Cell on NEET UG 2021 examination answer and explanation. मैं हूं आर एस मैत्री, पूर्व कृषि वैज्ञानिक ICAR। ये इसलिए हम डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि ये ICAR AIEEA UG examination के लिए भी यूजफुल है। Let's start discussion. कौन कौन से क्वेश्चन आए थे Unit of Life Cell से इस NEET UG 2021 examination में, उसके बारे में। पहला क्वेश्चन है, when the cento centromere is situated in the middle of two equal arms of chromosome, the chromosome is referred as 1 centrometacentric, 2 telocentric, 3 submetacentric and 4 acrocentric. Answer इसका मैं यहाँ पे बता दिया हूँ कि मेटासेंट्रिक आंसर है, क्योंकि मेरा जो टारगेट है वो टेस्ट लेना नहीं है बल्कि इसको एक्सप्लेन करना है। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि सेंट्रोमियर के अलग-अलग टाइप होते हैं, उस सेंट्रोमियर सॉरी क्रोमोजोम के अलग-अलग टाइप होते हैं, वहाँ क्रोमोजोम में सेंट्रोमियर का लोकेशन के आधार पे सेंट्रोमियर यदि क्रोमोजोम के बीचों बीच में इक्वल रहता है, बीचों बीच पे रहता है और दोनों क्रोमोजोम के आर्म को इक्वल डिवाइड करता है, तो उस क्रोमोजोम को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं मेटासेंट्रिक। Explanation क्या है कि मेटासेंट्रिक क्रोमोजोम में क्रोमोजोम का भुजा है, आर्म है, वो इक्वल होता है, सेंट्रोमियर का पोजीशन इक्वल प्लेस पे होता है। आसानी से इसे NCERT class, NCERT biology class 11 से सॉल्व किया जा सकता है। देखते हैं स्क्रीनशॉट। Explanation है आपको 11 क्लास के एनसीईआरटी में चैप्टर 8 है Unit of Life, जहाँ पे सेल का डिस्कशन होता है, वहाँ पे इस तरह से मेटासेंट्रिक दिखाई देगा। ये एक क्रोमोजोम है, क्रोमोजोम के सेंटर में जब ये सेंट्रोमियर रहता है तब इस क्रोमोजोम को मेटासेंट्रिक कहते हैं। ये स्क्रीनशॉट है इस एनसीईआरटी किताब का। यहाँ से देखिए, the metacentric chromosome has middle centromere forming two equal arm of the chromosome. बिल्कुल यही स्टेटमेंट नीट के उस क्वेश्चन में पूछा गया है। इसके अतिरिक्त सब मेटासेंट्रिक, एक्रोसेंट्रिक और टीलोसेंट्रिक भी है। सब मेटासेंट्रिक तब कहते हैं जब ये जो सेंट्रोमियर है वो यहाँ के आसपास होता और एक भुजा बड़ा होता दूसरा छोटा होता।
एक्रोसेंट्रिक तब कहते जब ये सेंट्रोमियर यहाँ पे होता, एक आर्म है वो बिल्कुल छोटा होता और इधर का है यहाँ से लेकर के यहाँ तक लंबा होता। टीलोसेंट्रिक तब होगा जब सेंट्रोमियर है वो एक पर्टिकुलर इस लोकेशन पे सेट रहता, पूरे क्रोमोजोम के एक एंड पे रहता, तब इसे टीलोसेंट्रिक यानी कि टेल वाला सेंट्रोमेरिक क्रोमोजोम कहते हैं। अगला सवाल है मैचिंग वाला, ये बड़ा और लंबा क्वेश्चन देखने से लग रहा है यहाँ से। Match left first with the left two, left one है लिफ्ट टू है। पहला क्या कह रहा है, क्रिस्टी के बारे में, थाइलाकोइड के बारे में, सेंट्रोमियर के बारे में और क्रिस्टी के बारे में। क्रिस्टी इधर पे ऑप्शन क्या है, primary constriction in the chromosome, disc shaped sacs in the Golgi apparatus, infolding in mitochondria, flatten membranous sacs in the stroma of plastid. ये बेसिकली ऑप्शन में दिए हुए हैं। इधर पे ऑप्शन दिए हैं, यहाँ पे भले आपको आंसर पता चल गया जाएगा, यहाँ पे मेंशन है, लेकिन बेसिकली इसे डील कैसे करना है, इसका आंसर क्या होगा ये समझते हैं। जैसे इनमें से कोई भी एक को जिसको एकदम क्लियर कट जानते हैं उसको पहले पकड़िए। जैसे इसके पहले क्वेश्चन में हमने देखा था बेसिकली सेंट्रोमियर से संबंधित क्वेश्चन, तो चलो इसी को पकड़ लेते हैं। सेंट्रोमियर क्या है, तो सेंट्रोमियर क्रोमोजोम में प्राइमरी कंस्ट्रक्शन है। मैं पुराना क्वेश्चन को एक बार दिखाता हूँ, जैसे हमने देखा था, यहाँ पे भी आप देखेंगे इसी में लिखा हुआ है कि सेंट्रोमियर क्या है कि every chromosome essentially has a primary constriction, पहला मुड़ाव होता है उसे ही सेंट्रोमियर कहते हैं। ये एनसीईआरटी से आराम से देखने को मिलेगा। तो ये पहला मुड़ाव है, इसी को सेंट्रोमियर कहते हैं। तो हम ये जान जाते हैं कि सेंट्रोमियर का ऑप्शन सी का कलेक्ट सही आंसर वन है। तो यहाँ पे सी में हम देखते हैं सी में वन किसके साथ में है, इसके साथ में, मतलब कुल मिला के हमें लग गया कि ये वाला श्योर है तो फिर यही वाला आंसर होगा। बाकियों को भी इसी हिसाब से मैच कर लीजिए। ए का थर्ड है, तो देखते हैं क्रिस्टी क्या है। क्रिस्टी है इनफोल्डिंग इन द माइटोकॉन्ड्रिया, सही है। ये सारे हम ऑप्शन Explanation पार्ट में देखते हैं। Explanation क्या है, एनसीईआरटी में ही ये चार फैक्ट मिलेंगे। क्रिस्टी के बारे में लिखा गया है, बिल्कुल एनसीईआरटी में यही लाइन लिखा है कि inner membrane forms a number of infolding called the cristae towards the matrix. Cristae जो है ये क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया का पार्ट है, माइटोकॉन्ड्रिया का अंदर वाला पोर्शन है वो क्रिस्टी कहलाता है। यहाँ पे आप देखेंगे कि basically number of number of organized flattened membranous sacs are called the thylakoid, these are present in the stroma of chloroplast. इसका भी डिटेल देखेंगे, ये स्टेटमेंट लिखा है।
सेंट्रोमियर के बारे में लिखा है कि every chromosome essentially has a primary constriction on the or the centromere, ये भी है। Golgi apparatus consist of many flat disc shaped sacs और cisternae the of a diameter of 0.5 micrometer to 1.0 micrometer, ये भी एनसीईआरटी बायोलॉजी में आराम से देखने को मिलेगा। आइए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले है क्रिस्टी, ये स्क्रीनशॉट है एनसीईआरटी का। साफ लिखा है inner membrane forms a number of infolding called the cristae. Picture में आप देखिए यहाँ पे मान के चलिए ये इनर मेम्ब्रेन है, इस टाइप से इनर मेम्ब्रेन है। तो इनर मेम्ब्रेन का ये वाला यहाँ से लेकर के यहाँ का अंदर तक का पोर्शन है, इसे ही क्रिस्टी कहते हैं। सॉल्व हो जाएगा आराम से, इजी है, ये फोटो भी एनसीईआरटी का ही है। इसके अतिरिक्त है ये नंबर ऑफ थाइलाकोइड के बारे में जानते हैं। ये बेसिकली क्लोरोप्लास्ट का पिक्चर है। यहाँ पे देखिए थाइलाकोइड, ये थाइलाकोइड, ये वाला, इस तरह से इस चपाती रोटी की तरह जो फ्लैट है, यहाँ पे लिखा है flattened membranous sacs are called the thylakoid, it is present in the stroma. ये स्ट्रोमा है, इसी स्ट्रोमा के अंदर में ये थाइलाकोइड होते हैं, चपाती रोटी की तरह, ब्रेड की तरह, उसी के जैसे। अगला है सेंट्रोमियर के बारे में। सेंट्रोमियर क्रोमोजोम के सेंटर में ये प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन है। साफ लिखा है every chromosome visible only in the dividing cells essentially has a primary constriction and that is the centromere. I hope you can delete from this NCERT book. अगला है सिस्टर्नी। सिस्टर्नी के बारे में क्या गया है कि यहाँ पे स्क्रीनशॉट है। कैमिलियो गोल्गी ने बेसिकली गोल्गी ऑपरेटर्स को देखा और उसमें इस स्ट्रक्चर में ये यहाँ पे देखेंगे सिस्टर्नी, यानी गोल्गी ऑपरेटर्स का जो इस तरह से एक एक कंपोनेंट होता है उसे सिस्टर्नी कहते हैं। साफ लिखा है कि सिस्टर्नी यानी कि flat and disc shaped sacs. तो ये बेसिकली क्या है, सिस्टर्नी का Explanation है, एनसीईआरटी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए इस छोटे से चैप्टर से दो क्वेश्चन आया है, बहुत बड़ी बात होती है, दो क्वेश्चन इनफ होता है एक साल में, क्योंकि बड़ी मुश्किल से 50-60 एक सेक्शन का रहेगा बायोलॉजी सेक्शन का, तो वहाँ से दो क्वेश्चन आना इतने 40-50 टॉपिक में से वो बड़ा कंट्रीब्यूशन होता है। तो इसी तरह से हम डिस्कस करते रहेंगे और भी सारे जो भी, आ, संबंधित क्वेश्चन रहेंगे अलग-अलग सेक्शन को लेकर के, ताकि आप उस सेक्शन को पढ़ने के पहले तय कर सकें कि उस सेक्शन में कैसे प्रश्न आते हैं और क्या ध्यान दे के चलना है, इस तरह से। Thank you very much.